अभी पिछली क्लास में हमने नमूना लेने की प्रक्रिया देखी। नमूना लेने की प्रक्रिया का आगामी ये कदम होता है कि उसे बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला के पास भेजा जाएगा या केंद्रीय या राज्य सरकार द्वारा जो स्थापित प्रयोगशाला है वहाँ भेजा जाएगा और वहाँ क्या है, सरकारी विश्लेषक जो है उसका परीक्षण करेगा। ठीक है, ठीक है, परीक्षण कर लिया। परीक्षण करने के उपरांत जो उसकी report आएगी वो तीन प्रतियों में दी जाएगी। तीन प्रति में किसकी report, कौन से विश्लेषक की report? दो जगह जा रहा है, एक बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला में और एक सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला में। दोनों जगह की प्रयोगशाला से जो आपको report प्राप्त होगा वो दोनों तीन तीन प्रति में होगा। ये भी तीन प्रति में होगा और वो भी तीन प्रति में होगा। जब बुक पढ़ेंगे आप तो दोनों आप देखेंगे, दोनों जगह तीन प्रति की बात हो रही है। कोई भी अगर आप पढ़ाई करते हैं तो कंपेयर करके पढ़िए। जब एक ही समान बात दो जगह लिखी हो तो आपको कंपेयर करके पढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा क्या कारण है कि दो जगह लिखी है? एक जगह भी लिख सकता था, दो जगह लिखने का कुछ तो उद्देश्य होगा। और दो जगह लिखा है तो उसमें क्या समानताएँ हैं और क्या विभिन्नताएँ हैं, इसे कहते हैं तुलना। और जब आप तुलना करते हैं तो आपके मस्तिष्क का दरवाजा थोड़ा सा और विकसित होता है, थोड़ा खुलता है। ठीक है, अब बात आ रही है कि यह भी तीन प्रति में report देगा, यह भी तीन प्रति में report देगा। तीन प्रति में क्यों report देगा? report तो एक प्रति में भी हो सकता था, report तो एक प्रति में भी हो सकता था। तीन प्रति देने का उद्देश्य यहाँ यह है कि यहाँ तीन पार्टी हो सकती हैं संभावित। पहला, जिसके कारखाने से सैंपल लिया गया, अर्थात वह व्यक्ति या प्रबंधक या अधिष्ठाता या अधिष्ठाता का एजेंट। यही कहा गया ना पिछली क्लास में कि एजेंट या अधिष्ठाता को सूचना देगी, दिया जाएगा, उसकी उपस्थिति में क्या लिया जाएगा, नमूना लिया जाएगा। अब वो नमूना लिया गया तो उसकी कॉपी दोगे ना भाई उसको, नहीं दोगे कि आखिर आपके यहाँ से जो नमूना लिया गया मिला क्या उसमें, कॉपी किसको जाएगी, अधिष्ठाता को। अधिष्ठाता या उसका एजेंट।
ऑक्यूपायर और एजेंट, ठीक है, दोनों में किसी एक को दी जाएगी। दूसरा किसको दी जाएगी? संबंधित बोर्ड को। अगर बोर्ड ने लिया है तो बोर्ड को, बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला जो है अगर उसने प्रयोग करवाया है तो एक कॉपी बोर्ड को भेजेगा, प्रयोगशाला अपने पास नहीं रखेगा, किसको भेजेगा? बोर्ड को। और तीसरा कॉपी जरूरत पड़ने पे न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। अगर कोई लीगल एक्शन लिया गया उसके खिलाफ, हो सकता है कि प्रदूषण करे, और प्रदूषण करे तो उसके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाए, और लीगल एक्शन लिया जाएगा तो जो प्रयोगशाला की report है वो न्यायालय में प्रस्तुत की जाएगी। ठीक है, इतना समझ में आ रहा है? इसके बाद क्या कह रहा है, अगर सरकार द्वारा स्थापित जो प्रयोगशाला है, अगर वहाँ सरकारी विश्लेषक ने कोई report बनाई है तो वो भी तीन प्रति में होगी और वो तीन प्रति इसको भेज दी जाएगी, किसको? बोर्ड को, और वो भी इसी प्रक्रिया का पालन करेगा। मतलब एक कॉपी वो अधिष्ठाता को दे देगा, एक कॉपी खुद रखेगा और एक कॉपी जरूरत पड़ने पे न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करेगा। ठीक है, तीन कॉपी का उद्देश्य समझ में आ रहा है। प्रक्रिया थोड़ी सी अलग हो सकती है, लेकिन ये तीन कॉपी यही तीन जगह जाएगी। ठीक है, अब बात आती है कि ठीक है, ये भी report कर रहा है और इसकी द्वारा भी स्थापित प्रयोगशाला report कर रही है, बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला भी report कर रही है और सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला भी report कर रही है। हो सकता है कि दोनों में भिन्नता हो, हो सकता है कि नहीं हो सकता? मान लो बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला है, उसकी कुछ report आई, और सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला है उसकी कुछ report आई, किसको मानोगे? दोनों तो प्रयोगशाला है। यहाँ अधिनियम में ही स्पष्ट कर दिया गया कि जहाँ दोनों में विरोध हो वहाँ सरकारी विश्लेषक यानी सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला की report यही मानी जाएगी, सरकारी विश्लेषक की जो report है वही मानी जाएगी। हालाँकि यह बात सही है कि अगर दोनों अगर एक दूसरे के विरोध में हुआ तो इसका साक्षिक मूल्य थोड़ा सा कम हो जाता है कि ये ये कह रहा है, ये ये कह रहा है। कोर्ट में जब मामला जाएगा तो आदमी दिखाएगा ना कि तुम ये कह रहे हो, तुम्हारा बोर्ड का report ये कह रहा है। तो कहने का तात्पर्य आपका यही है कि जो आपने report वहाँ सबमिट की है, वहाँ से मंगवा के, वो गलत report है, हम तो इस report को मानते हैं, तो वो अदर मैटर है। लेकिन अधिनियम में क्या प्रावधान किया गया है कि जब दोनों के प्रयोगशाला में अंतर हो तो सरकारी विश्लेषक वाली report, अर्थात सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला, जो केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला है, उस प्रयोगशाला के सरकारी विश्लेषक की report ही विधि मान्य होगी, अभिभावी होगी। ठीक है, ओवरराइड इफेक्ट यही रखेगी। ठीक है, खर्चे के संबंध में यह कहा गया कि खर्चे जो हैं वो अधिष्ठाता या एजेंट से लिए जाएँगे। क्यों लिए जाएँगे? आपने पिछली क्लास में देखा कि अगर दो भागों में कब किया जाएगा, जब वो रिक्वेस्ट करता है कि इसको दो भागों में बनाओ और एक भाग किसको भेज दो, केंद्रीय प्रयोगशाला को या राज्य प्रयोगशाला को, सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला, राज्य सरकार या केंद्रीय सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला को। अगर ऐसा वो रिक्वेस्ट नहीं करता तो बोर्ड द्वारा स्थापित प्रयोगशाला में केवल एक ही नमूना जाएगा, और अगर वो रिक्वेस्ट करता है कि दूसरा नमूना भी एक इसका पार्ट बनाया जाए तो एक पार्ट बनाया जाएगा और संबंधित सरकार द्वारा स्थापित प्रयोगशाला में उसको भेजा जाएगा।
और अगर वो रिक्वेस्ट नहीं करता है
रिक्वेस्ट नहीं करता तो एक कॉपी बनी गई, उसका खर्चा अधिनियम के अंतर्गत सरकार या बोर्ड वहन करेगी। वो जो दूसरी कॉपी है, जो दूसरी कॉपी है जो कि उसके रिक्वेस्ट पे बनाई जा रही है, उस दूसरी कॉपी की report का जितना भी खर्चा होगा, लाने ले जाने और विश्लेषण का जो भी खर्चा आएगा वो अधिष्ठाता और एजेंट को दी जाएगी, उसके द्वारा वहन किया जाएगा। ठीक है, report की बात हो गई। जैसा कि शुरुआत में ही चर्चा हुआ कि जब नमूना लिया जाएगा तो report भी बनेगी, लेकिन ये नमूना लेना, report बनाना तो बाद की प्रक्रिया है। नमूना लेने के पहले आपको प्रवेश करना पड़ेगा, प्रवेश करोगे तब तो नमूना लोगे। ठीक है, तो प्रवेश करने के संबंध में भी कुछ अधिकार दिए गए हैं। बोर्ड ने अगर किसी अधिकारी को ऑथराइज कर दिया है कि वो जाके नमूना ले तो या प्रवेश करे, तो उसके संबंध में, प्रवेश करने के संबंध में कुछ अधिकार दिए गए हैं। यहां प्रवेश करने का अधिकार है।
प्रवेश करने का अधिकार के अंतर्गत वह व्यक्ति जिसको अधिनियम के कर्तव्यों का या बोर्ड द्वारा जो उसको कर्तव्य दिए गए हैं उसको पालन करने के लिए वो प्रवेश करेगा। ठीक है, घूमने के लिए प्रवेश नहीं करेगा। राज्य बोर्ड ने जिसको ऑथराइज किया है उसको ये लगता है कि बिना प्रवेश किए उस संस्थान में उसका नमूना नहीं लिया जा सकता या फिर वहाँ सही रिपोर्टिंग नहीं हो सकती, तो वो प्रवेश कर सकता है उस संस्थान में। किसके लिए? बोर्ड द्वारा अधिरोपित कर्तव्यों के पालन के लिए। ठीक है, अब प्रवेश कर लिया, अब प्रवेश किया तो देखा कि वहाँ कुछ ऐसे संयंत्र हैं या कुछ ऐसे लेखा बही हैं। लेखा बही समझते हो, जिसमें सारा रिकॉर्ड रहता है कि क्या-क्या आया, क्या-क्या गया, क्या-क्या काम कर रहा है, क्या-क्या ना काम नहीं कर रहा है, कौन-कौन से मटेरियल कारखाने में है, कौन-कौन से मंगाए जाने हैं। ठीक है, तो उसको कहते हैं लेखा बही। एक तरह से पूरा रिकॉर्ड रहता है उसमें कि कारखाने में कौन-कौन से काम हो रहे हैं। जब सीबीआई कहीं छापा मारती है तो उसका सबसे बड़ा उद्देश्य रहता है कि उसकी लेखा बही जो है वो जब्त कर ली जाए। उसमें पता रहता है कि कहां-कहां से आ रहा है, कहां-कहां पैसा जा रहा है। इनकम टैक्स वाले अगर छापा मारेंगे तो सबसे पहले कोशिश करेंगे कि लेखा बही मिल जाए। जब पैसा मिलता है तो क्या होता है कि एक जगह से पैसा मिला, लेखा बही मिल गई तो कहां-कहां पैसा रखा है वो सब पता चल जाएगा। मान लो केवल पैसा ढूँढने गई इनकम टैक्स की टीम, अब उसको मिल गया एक घड़ा सोना और उसको मिल गया एक लेखा बही। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि एक घड़ा सोना लेके आ जाएगी, वो लेखा बही भी देखेगी और देखेगी कि एक घड़ा सोना यहाँ, दो घड़ा सोना बाथरूम में, तीन घड़ा सोना बेडरूम में, टाइल्स के नीचे। तो लेखा बही में क्या होता है, सारी जानकारी रहती है। अब वह व्यक्ति जाता है तो लेखा बही या संयंत्रों का निरीक्षण कर सकता है। सबसे पहले क्या अधिकार है उसको? निरीक्षण कर सकता है। निरीक्षण मतलब देखना, निरीक्षण कर सकता है। और निरीक्षण करने के बाद ये लगता है उसको कि ये जो संयंत्र है, ये जो कारखाना है, ये जो, अ, इनका आउटलेट है, मतलब जो ये क्या कहलाता है, अपने मल को निकालते हैं या कूड़ा करकट को निकालते हैं या फिर जो भी निकालते हैं, इससे क्या हो रहा है, जल प्रदूषण हो रहा है। जल प्रदूषण अधिनियम के अंतर्गत अपराध हो रहा है, किसी भी प्रकार का इस अधिनियम के अंतर्गत अपराध हो रहा है उस कारखाने में, ठीक है। और उसके साक्ष्य के लिए जरूरी है कि ये संयंत्रों का या लेखा बही का या किसी अन्य साधनों को जब्त कर लिया जाए, अभिग्रहित कर लिया जाए। तो निरीक्षण के उपरांत अगर उसको ऐसा लगता है तो उसे अभिग्रहण की भी शक्ति है। अभिग्रहण मतलब सीज कर लेना और उसको उठा के बोर्ड के समक्ष रख देगा कि गए थे भैया, हमको देखो ये ये चीज मिला है, इसी से साबित हो जाता है कि वहां क्या हो रहा है, जल प्रदूषण हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी पावर उसको दी गई है। आगे ये भी कहा गया है कि इस कर्तव्यों का पालन करने के लिए उसको दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चौरानवे के अंतर्गत समस्त शक्तियां होंगी, ठीक है। धारा चौरानवे तलाशी वारंट के संबंध में यह कहता है कि जब किसी स्थान में कोई ऐसी वस्तुएं पाई जाना अपेक्षित है जो कि आपराधिक प्रकृति की हो या जिनसे अपराध किया जा सकता हो, तो उसके संबंध में जब्त करने का प्रावधान है, ठीक है। वो सारे शक्तियां उस अधिकारी को होंगी जो जल प्रदूषण अधिनियम के अंतर्गत राज्य बोर्ड द्वारा ऑथराइज कर दिया जाता है कि आप जाइए, निरीक्षण कीजिए, प्रवेश कीजिए, ठीक है। तो यही आज की क्लास में दो महत्वपूर्ण चीजें आप समझ लीजिए, एक प्रवेश करने की शक्ति और दूसरा नमूना अगर लिया गया है तो उसकी report कैसे की जाएगी, ठीक है। एक ही दिन में सब पढ़ जाएंगे तो ऊपर से कूद जाएगा, थोड़ा थोड़ा करके पढ़िए, अभी बहुत टाइम है, ठीक है।